इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत से acid reflux, apach, peptic ulcer, rog और अत्यधिक acid उत्पादन से जुड़ी कुछ अन्य पेट की स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता है। Treblak injection तेजी से असर करता है और acidity से संबंधित समस्याओं से तुरंत रहत दिलाता है। इसका उपयोग गंभीर रूप से बीमार रोगियों में तनाव अलसको रोकने के लिए भी किया जाता है और आकांक्षा से संबंधित जटिलताओं को रोकने में मदद करने के लिए anesthetic दवा से पहले प्रशासित किया जाता है। यह proton pump inhibitor यानी की PPI के रूप में जानी जाने वाली दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है। यही आपके लक्षन जल्दी से गायब हो जाएं। आप अधिक बार छोटे भोजन खाने और कैफी न्यूक पे यानी की जैसे चाय और कॉफी और मसालेदार या वसायुक्त भोजन से परहेच करके उपचार की दक्षता बढ़ा सकते हैं। इस दवा के साथ देखे जाने वाले सबसे आम साइड इफेक्ट्स में मतली, उल्टी, सिर्दर्द, चक्कर आना, पेट फूलना, दस्त, पेट दर्द और ट्रोंबोफलिबिटिस यानी की दर्द, लालिमा और नस की सूजन शामिल हैं। ये लक्षन आम तोर पर हलके होते हैं, लेकिन अगर ये आपको परिशान करते हैं, या दूर नहीं होते हैं, तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। इस दवा के लंबे समय तक उप्योग से साइड इफेक्ट का खत्रा बढ़ सकता है। उदाहरन के लिए एक वर्ष से अधिक समय तक इस दवा का उप्योग करने से हड्डियों के फ्रैक्चर का खत्रा बढ़ सकता है, खास कर उच्च खुराक के साथ। घडियों के नुकसान यानि की ऑस्टियो परोसिस को रोकने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें, जैसे केलशियम और विटमिन डी की खुराक लेना। इस दवा को तीन महीने या उससे अधिक समय तक लेने वाले कुछ लोगों में निम्न रख्ट मेगनीशियम का स्तर यानि की हाइपो मेगनीशियम्या देखा गया है। मेगनीशियम के इनकम स्तर से थकान, भरम, चक्कर आना, मांस्पेशियों में मरोड और अन्यमित दिल की धरकन हो सकती है। इसे रोकने के लिए आपका डॉक्टर आपके मेगनीशियम किस तर की निगरानी कर सकता है। रैबलाक इंजेक्शन कुछ लोगों के लिए उप्यूक्त नहीं है। इस दवा को लेने से पहले, आपको अपने डॉक्टर को यह बताना होगा कि क्या आपको लीव की गंभीर समस्या है। HIV के लिए दवाएं ले रहे हैं। अतीत में इसी तरह की दवाओं से अलजी की प्रतिक्रिया हुई है या हडियों के नुकसान, यानि की ऑस्टियो परोसिस से पीडित हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। शराब पीने से बचें क्यूकि इस से आपके पेट में अत्यधिक एसिड बनता है और आपके लक्षन बिगर सकते हैं। यदि यह दवा आपको चक्कर या नीन का अनुभव कराती है तो वहन न चलाएं या मशीनरी या उपकरन का उप्योग न करें। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।